हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Five reasons you should not do hotel management in 2023। अगर आप Hotel Management करने का सोच रहे हो या करना चाहते हो, बट आपके दिमाग में ये पांच कारण अगर दिमाग में घूम रहे हैं तो फिर तो आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए। सो, क्या है वो पांच कारण, वो आपको मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है तो वीडियो लाइक जरूर कर दो और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर लो चैनल को, because आगे फ्यूचर में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज आने वाली हैं। सो, सबसे पहला reason you should not do hotel management, अगर आप ये सोचते हैं कि आपको चाहिए एक नाइन टू फाइव जॉब, यानी कि अगर आपको ये लगता है कि यार मुझे एक ऐसी जॉब चाहिए जिसमें सुबह नौ बजे मैं ड्यूटी पे जाऊं, शाम को पाँच छः सात बजे मैं ड्यूटी से ऑफ हो जाऊं, you know Sunday to Sunday मुझे छुट्टियां मिले, तो फिर तो भाई Hotel Management आपको नहीं करना चाहिए। बिकॉज Hotel Management में आपकी जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं सब जगह आपको nine to five duty mostly कहीं भी नहीं मिलेगा, सब जगह आपको शिफ्ट बेस्ड जॉब करना पड़ेगा। यानी कभी आपकी मॉर्निंग शिफ्ट होगी, कभी आफ्टरनून शिफ्ट होगी, कभी इवनिंग शिफ्ट होगी, कभी नाइट शिफ्ट होगी, और वो रोटेट होती रहती है। तो कभी आप इवनिंग शिफ्ट में हो गए, कभी मॉर्निंग शिफ्ट में हो गए। तो इसलिए आप अगर Hotel Management करना चाहते हैं तो फिर आपको इस तरीके से चलना पड़ेगा। नाइन टू फाइव जॉब आपको नहीं मिलने वाली है। एंड ना ही आपको संडे टू संडे ऑफ मिलेंगे, कभी भी आपको वीक के बीच में ऑफ मिल जाता है। संडे सबसे ज़्यादा बिजी टाइम होता है होटल में, ये आपको समझना पड़ेगा। तो इसलिए उस दिन ज़्यादा से ज़्यादा स्टाफ होटल में होना चाहिए, इस वजह से संडे को छुट्टी नहीं मिलती है, बल्कि आपको मंडे से सैटरडे के बीच में कभी भी छुट्टी मिल जाती है। सो, इसलिए अगर आप सोचते हैं कि आपको एक नाइन टू फाइव टाइप की जॉब चाहिए जिसमें आपको संडे टू संडे छुट्टी मिल जाए, जो रेगुलर आपके जॉब प्रोस्पेक्ट हमारे दिमाग में बनता है, तो फिर आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए, यहाँ आपको वो नहीं मिलेगा। सेकंड रीजन कि आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए, अगर आप सोचते हैं कि आपकी होनी चाहिए एक डेस्क जॉब, यानी कि आप अगर सोचते हैं कि आपको एक कंप्यूटर के सामने बैठ के, एक डेस्क के सामने आराम से चेयर पे बैठ के आप अपना काम करें, इस तरीके की कोई जॉब हो, तो फिर Hotel Management करने का कोई फ़ायदा नहीं है, बिकॉज यहाँ पे आपका जॉब इस तरीके से नहीं होता है। यहाँ पे आपके मेजॉरिटी डिपार्टमेंट्स में आपकी स्टैंडिंग जॉब होगी, यानी कि अगर आप किचन में काम करेंगे तो फूड कुक करना पड़ेगा, बैठे बैठे तो कुक नहीं कर सकते, खड़े होकर ही करना पड़ेगा। साथ में अगर आप एफ एन बी सर्विस में तो सर्विस करनी पड़ेगी, तो उसमें आप बैठे बैठे तो कर नहीं सकते, खड़ा ही रहना पड़ेगा। हाउसकीपिंग में क्लीनिंग करनी पड़ेगी तो फिर खड़े खड़े करना पड़ेगा। Even if you become a manager of any department, अगर आप किसी डिपार्टमेंट के मैनेजर भी बन जाते हो तो भी आपको खड़े रहना पड़ता है, इधर उधर मूवमेंट करनी पड़ती है, देखना पड़ता है काम कैसे चल रहा है, तो आप एक जगह बैठ के काम नहीं करते हो। सो 90-95% ऑफ द केसेस जो भी आपके डिपार्टमेंट्स रहते हैं होटल में, उनमें आपको खड़े खड़े जॉब करनी पड़ती है, इधर से उधर मूवमेंट करनी पड़ती है। तो अगर आपको ऐसे दिमाग में था कि मुझे बैठे बैठे वाली जॉब चाहिए, कहीं पे केवल मेंटली या मेरे काम करना पड़े और आ, किसी कंप्यूटर के आगे बैठ के काम करना पड़े, तो फिर आपको आ, Hotel Management में वो नहीं मिलने वाला, फिर आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए। थर्ड रीज़न आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए, अगर आपको है कोई फिजिकल प्रॉब्लम, यानी कि अगर आपको कोई फिजिकल इश्यूज हैं, लाइक आपके टांगों में कोई दिक्कत है, आपके हाथों में दिक्कत है, कोई डिसेबिलिटी है, कोई फिजिकली चैलेंज्ड अगर आप हो, या आपको कमर में दर्द रहता है, कोई और ऐसा दर्द रहता है, फिजिकल चैलेंजिंग प्रॉब्लम अगर आपको है तो फिर आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए, because as I said hotel management में आपकी सारी जॉब स्टैंडिंग जॉब है, फिजिकली डिमांडिंग जॉब है, आपको काम करना पड़ेगा, इधर उधर चलते फिरते सामान उठाना पड़ता है। लाइक अगर आप किचन में काम कर रहे हो तो जिस बर्तन में आपने खाना बनाया, बड़े बड़े बर्तन होंगे तो उनको आपको उठाना भी पड़ेगा। साथ ही साथ आप अगर सर्विस में है तो जो चेयर्स टेबल्स आपकी वहाँ पे रहती है उनको मूव करना पड़ेगा, बार में बार काउंटर को मूव करना पड़ेगा, काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो इसलिए आपको फिजिकली डिमांडिंग जॉब रहेगा। तो अगर आपको कोई भी फिजिकल प्रॉब्लम है तो फिर आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए, क्योंकि Hotel Management में आपको फिजिकल वर्क करना पड़ेगा। फोर्थ रीज़न आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए या थोड़ा सोचना पड़ेगा उस बारे में is that अगर आप शाय या इंट्रोवर्ट हो तो, यानी कि आपको लोगों से घुलना मिलना नहीं पसंद है, ज़्यादा नए लोग आपको दिख जाएं या आपको ज़्यादा फ्रेंड्स वगैरह बनाना नहीं पसंद है, ज़्यादा लोगों से बातचीत करना पसंद नहीं है, आप शाय हो, शाय शाय रहते हो, ज़्यादा बात नहीं कर पाते हो लोगों के साथ, या फिर इंट्रोवर्ट हो, बात करना ही नहीं चाहते हो, तो फिर Hotel Management आपको नहीं करना चाहिए, because इस तरीके के स्टूडेंट्स सक्सेसफुल नहीं हो सकते इस इंडस्ट्री में। बिकॉज Hotel Management का मतलब ही है कि आप एकदम से कस्टमर सर्विस में एकदम एक्सपर्ट होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी कि आप बात करने में बहुत अच्छे होने चाहिए, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स इंग्लिश लैंग्वेज में तो होनी चाहिए ही चाहिए, साथ ही साथ आपको एक घुलने मिलने वाला नेचर भी होना चाहिए, आपको एकदम से आप किसी के साथ भी घुल मिल जाएँ, फ्रेंड्स बहुत अच्छे बना लें, जल्दी से जल्दी इस तरीके से लोगों से बात करें कि आप उन्हें बहुत पहले से जानते हो। तो इस तरीके का नेचर अगर आपका है तो डेफिनेटली आपको Hotel Management करना चाहिए। बट अगर आपका नेचर ऐसा है कि आप बहुत ज़्यादा शाय हो या बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट हो तो फिर या तो आपको अपने आप को चेंज करना पड़ेगा और आप बहुत ज़्यादा आउटगोइंग पर्सन बनना पड़ेगा, एक्सट्रोवर्ट बनना पड़ेगा, या फिर आप Hotel Management ना करें तो ही बढ़िया है। बिकॉज मैंने ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स देखे हैं अपने साथ में भी, मेरे साथ में भी बहुत सारे ऐसे लोगों को देखे हैं। इवन मैं खुद भी बहुत शाय था, इंट्रोवर्ट तो नहीं कहूँगा लेकिन शाय था, तो मुझे उसको चेंज करना पड़ा with the due course of time. अगर आप उसे चेंज कर सकते हैं तो it's well and good for you, otherwise आपको Hotel Management फिर नहीं करना चाहिए। Fifth reason is salary expectations. अगर आपकी स्टार्टिंग सैलरी एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई है, like fifty thousand, one lakh rupees per month आपको सीधे छूटते साथ कॉलेज से मिल जाए, तो फिर देखो Hotel Management में वो आपको मिलने के चांसेस बिल्कुल नील हैं। शुरुआती टाइम पे आपकी सैलरी फिफ्टीन टू ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास रहती है, वो मैंने अपने वीडियोस में भी बताया। लेकिन यहाँ पे आपकी एंडलेस अपॉर्चुनिटीज़ रहती हैं, मतलब आप ग्रो करके दो से तीन, चार लाख, पाँच लाख रुपए पर महीना भी कमा सकते हो, इस पोजीशन तक पहुंच सकते हो। लेकिन शुरुआत में अगर आप चाह रहे हो सीधे आपको पचास हज़ार, एक लाख रुपए की सैलरी मिल जाए, तो वो शायद Hotel Management में नहीं हो पाएगा। बिकॉज जैसा मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बताया, ये एक एक्सपीरियंस बेस्ड इंडस्ट्री है। शुरुआत के दो तीन साल तो आपको सीखने में ही लग जाते हैं Hotel Management करने के बाद। सो वो दो तीन साल जो अब आप काम के काम सीख भी रहे होते हो और काम कर भी रहे होते हो, तो आपको फिफ्टीन ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास सैलरी मिल जाती है।
एक साल भी अगर आपको एक्सपीरियंस हो जाए तो आप आराम से अब्रॉड निकल सकते हो, वहाँ पे आपकी सैलरी बेहतर हो जाती है। और अगर आप क्रूज शिप्स वगैरह में निकल जाते हैं तो वहाँ पे और भी ज़्यादा बेहतर हो जाती है, मतलब आप कुछ नहीं भी तो अस्सी हज़ार एक लाख रुपए महीना आराम से कमा लेते हो। लेकिन ऑब्वियसली उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा टाइम आपको इंडिया में काम करना पड़ेगा जिसमें आपकी शुरुआत थोड़ी लेस सैलरी से ही होगी। तो अगर आपकी सीधे बड़ी एक्सपेक्टेशन है सैलरी की तो फिर तो आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए। सो ये तो थे कुछ पांच कारण जिस वजह से अगर आपके दिमाग में ये चल रहे हैं तो आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए। इसके अलावा भी कुछ बोनस पॉइंट्स है वो आपको मैं वीडियो के एकदम एंड में बताऊंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को। और अगर आप फिर भी अभी भी Hotel Management करना चाहते हो तो और आपके स्टिल आपके बहुत सारे डाउट्स हैं तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं। WhatsApp नंबर मेरा नीचे दिख रहा होगा। Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। Instagram पे भी मैं बहुत सारी इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ डालता रहता हूँ और आगे भी डालूंगा। अब आते हैं कुछ उन बोनस पॉइंट्स पे जो आपको समझने जरूरी हैं अगर आप Hotel Management करना चाहते हैं और सोच रहे हैं अभी इस बारे में। तो देखो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहता है बॉयज़ के लिए वो ये है कि वो बियर्ड रखना चाहते हैं, लंबे हेयर्स रखना चाहते हैं। अगर आपकी भी एस्पिरेशन है, ये बड़ी एस्पिरेशन है, तो फिर आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए, because इसमें आपको बियर्ड क्लीन शेव रखनी पड़ेगी, लॉन्ग हेयर्स आप नहीं रख सकते हैं because of safety reasons. तो इसलिए आपको इन चीज़ों का थोड़ा सा त्याग करना पड़ेगा, तब जाके आप Hotel Management कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको you know festivals बहुत ज़्यादा प्यार है फेस्टिवल से और आप फेस्टिवल को नहीं अपना वो कर सकते अपनी जॉब के लिए, तो फिर Hotel Management करने का फ़ायदा नहीं है, because most of the cases में, मोस्ट ऑफ द डिपार्टमेंट्स में अगर आप जॉब कर रहे हैं होटल में तो आप फेस्टिवल्स के टाइम पे होटल में ही रहोगे, because festive seasons, festive time सबसे ज़्यादा बिजी टाइम होता है होटल में और उस समय में सबसे ज़्यादा कस्टमर्स और गेस्ट आपके होटल में आते हैं, तो इसलिए उस समय में आपको छुट्टी नहीं मिल पाती है। सो एक और कारण है। साथ ही साथ अगर आपको एंगर इश्यूज है, एंगर मैनेजमेंट इश्यूज है, आपको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, बहुत जल्दी भड़क जाते हो, तो फिर आपको Hotel Management नहीं करना चाहिए भाई, because Hotel Management एक ऐसा कोर्स है जिसमें आप जब होटल में आप जॉब करते हो तो आपको बहुत पोलाइटली बात करनी होती है, बहुत एम्पैथेटिकली बात करनी होती है, बहुत सोच समझ के बात करनी होती है। अगर आप एकदम से भड़क जाते हो, एकदम से आपको गुस्सा आ जाता है, तो फिर होटल में आप काम नहीं कर सकते हो ऑब्वियसली। या तो आपको अपने एंगर में थोड़ा सा मैनेजमेंट करना पड़ेगा या उसको काम डाउन करना पड़ेगा, या फिर आपको Hotel Management के अलावा कोई और कोर्स देखना पड़ेगा, because customer service industry में एंगर का कोई रोल नहीं है। वहाँ पे आपको केवल समझना पड़ता है कि आपका गेस्ट, आपका कस्टमर खुश रहे। सर ये थे सारे कारण। अगर आपके दिमाग में अब भी कोई डाउट है, क्वेश्चन है, तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल को, बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस आगे आने वाली हैं। Thank you so much, have a nice day, bye.